हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया। जब आपका शो ज़्यादा तरक्की कर लेता है तो यकीनन है आपने उसमें सब कुछ दिखा दिया है, साम दान दंड भेद, और उसने टीआरपी भी निकाल कर दे दी है। उसके बाद आप अपने शो में लीप दे देते हैं, फिर से वही कहानी को रिपीट करते हैं, लेकिन फैंस तो कहते हैं बस देख लिया जितना देखना था। थोड़ा प्यार देने को फिर फैंस तैयार रहते हैं, लेकिन अगर शो की ऑफ ईयर की न्यूज़ आ जाए तो फिर क्या करेगा बंदा? फिर तो उसमें जो है कोशिश करने पर भी जो है शो की टीआरपी नहीं बढ़ा पाएगा। ऐसे में मैं बात करूंगी Gul Khan के शो की। Gul Khan के शो इन दिनों जो है काफ़ी पसंद किए जा रहे हैं। जो उनका लुक दिया जा रहा है वो काफ़ी हटकर है, या ये कहें कि इंडिया में इस तरह के लोग बहुत देखे जाते हैं, तो इस तरह imlie को बहुत ज़्यादा पसंद भी किया जा रहा है। imlie टॉप फाइव में लगातार अपनी जगह बनाए रखता है, या ये कहें कि थर्ड जनरेशन फैंस को काफ़ी प्यार से भरी नज़र आ रही है। ऐसे में शो की टीआरपी भी जो है इन दिनों काफ़ी धमाल मचा रही है। स्लॉट किंग भी बना हुआ है। फिर Gul Khan का कौन से शो पे लगने वाला है अगले महीने ताला, वो कोई और नहीं है, वो स्टार भारत पे ashiqana है, जो उनका डिज्नी हॉट स्टार पर नज़र आया था। फिर डिज्नी हॉट स्टार पे नज़र आने के बाद स्टार भारत को लगा कि इसने डिज्नी हॉट स्टार पर काफ़ी कमाल करके दिखाया है, तो क्यों ना मुझे ये शो जो है स्टार भारत पे लॉन्च कर देना चाहिए। तो स्टार भारत पे उसे लॉन्च किया। उसके बाद उसके टीआरपी 0.1, 0.2, 0.3 इतनी ही निकल कर आई, ज़्यादा नहीं। तो यकीन था स्टार भारत पे टीआरपी नहीं निकल कर आ रही है। ऐसे में जो है अब फरवरी के फर्स्ट वीक में आपको ashiqana बंद होते हुए नजर आएगा। अब फैंस कह रहे हैं इसका नया सीज़न आ रहा है, इसका नया सीज़न आपको देखना है तो डिज्नी हॉट स्टार पे देख लीजिए, इसके तीन चार सीज़न तो आए ही हैं। तो ऐसे में जो है Gul Khan का ashiqana क्या लोगों को वाकई पसंद आया था, या फिर जो है बस लोग जो हवा हवा में बातें करते हैं? कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।